Asalam-u-alaikum viewers, welcome to Haniya lodhi kitchen. Viewers, आज हम लोग Haniya lodhi kitchen में बना रहे हैं बहुत ही मज़ेदार से lahori chanay। तो इसको आप लोग नाश्ते में भी बना सकते हैं, लंच में भी बना सकते हैं, डिनर में भी बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त बनते हैं ये। तो lahori chanay मैंने यहाँ पर किस तरीके से बनाए हैं, आइए इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो व्यूवर्स, यहाँ मैंने लिया है एक कप जितना ऑयल भरकर। अब इसको मैं यहाँ पर गरम कर लूँगी। तो ऑयल जो है वो हमारे यहाँ पर गर्म हो चुका है। अब मेरे पास यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ की मैंने प्याज ली थी, उसका मैंने यहाँ पर पेस्ट कर लिया था। उसको ब्लेंडर में डालकर ये इसमें जाएगी और प्याज को अब मैं यहाँ पर फ्राई कर लूँगी। प्याज को मैं यहाँ पर तब तक के लिए फ्राई करूँगी कि इसका जो कलर है ना वो गोल्डन ब्राउन हो जाए और प्याज का जो कच्चापन है वो भी अच्छी तरीके से ख़त्म हो जाए। इतना इसको यहाँ पर फ्राई कर लूँगी। तो ये देख सकते हैं व्यूवर्स आप लोग, प्याज हमारी लाइट ब्राउन हो चुकी है। इसका जो कच्चापन था ना वो भी यहाँ पर ख़त्म हो चुका है। इतना मैंने इसको यहाँ पर फ्राई कर लिया है। तो अब मेरे पास यहाँ पर ना आ, कुछ साबुत गरम मसाले हैं, जिसमें तीन से चार मेरे पास यहाँ पर दालचीनी के टुकड़े हैं, दो बड़ी इलायची है, तीन से चार लौंग है, तीन से चार काली मिर्च है साबुत, ये सब इसमें जाएगी। और इसको अब मैं यहाँ पर मिक्स कर लूँगी अच्छी तरह से, अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी इसको यहाँ पर। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी वन टेबल स्पून भरकर कुटी लाल मिर्च, वन टेबल स्पून साबुत ज़ीरा, वन टेबल स्पून भरकर लहसुन और अदरक का पेस्ट। मैं यहाँ जो है ना अब इन सब मसालों को आपस में मिक्स कर लूँगी, अच्छी तरीके से भून लूँगी इनको, अच्छी तरीके से इसकी भुनाई कर लूँगी। तो यहाँ जो है ना वो मैंने अच्छी तरीके से भुनाई कर ली है लहसुन और अदरक की और तमाम स्पाइसेस की इसमें। तो अब जो है ना मैं इसमें ऐड कर दूँगी फोर टेबल स्पून जितनी योगर्ट, दही, और इसको भी मैं इन तमाम मसालों में अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी, अच्छी तरह से भून लूँगी इसको भी। तो यहाँ जो है वो मैंने दही को भी इसमें अच्छी तरीके से भून लिया है। तो अब ना मेरे पास यहाँ पर दो कप जितने मैंने यहाँ पर ना चने लिए थे, जिसको मैंने ओवरनाइट भिगो कर रखा और सुबह उठकर इसको जो है मैंने पानी में और वन टीस्पून सोडे के साथ, वन टीस्पून नमक के साथ मैंने इसको जो है वो गला लिया था। और अब ये सब इसमें जाएंगे।
और यहाँ मैं इन तमाम चनों को इसमें मिक्स कर लूँगी अच्छी तरीके से। तो यहाँ मैंने तमाम चनों को इसमें मिक्स कर लिया है मसाले में। अब जो चनों का पानी था ना बॉयल हुआ हुआ, ये मैं इसमें डाल दूँगी एक कप जितना। इसी के साथ मैं इसमें ऐड कर दूँगी एक कप मैंने सादा पानी लिया हुआ है, ये मैं इसमें ऐड कर दूँगी और तमाम चनों को और मसालों को मैं इस पानी में मिक्स कर लूँगी अच्छी तरह से। और अब मैं इसमें एक बॉयल आने जितना वेट करूँगी। तो अब मैंने यहाँ पर हाफ़ कप जितने चने जो है वो बचा लिए थे बॉयल हुए हुए, उसका मैंने यहाँ पर पेस्ट कर लिया था, ये भी इसमें जाएगा। और इसको भी मैं इसमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी जो चनों का पेस्ट हमने बनाकर रखा हुआ था। इससे होगा ये कि चनों की जो हमारी ग्रेवी होगी ना वो बहुत थिक सी बनेगी, तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा इससे। तो ये इसमें मिक्स कर लेंगे यहाँ पर अच्छी तरीके से। तो मैंने यहाँ पर मिक्स कर लिया था चनों का जो पेस्ट हमने मिलाया था। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी वन टेबल स्पून जितनी काली मिर्च, वन टीस्पून नमक और इसी के साथ मैं यहाँ पर इसमें ऐड कर दूँगी तीन जो है मैंने साबुत हरी मिर्चें ली हुई थी। और अब इन तमाम चीज़ों को इसमें मिक्स कर लूँगी अच्छी तरह से। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे तमाम चीज़ों को इसमें। ये देख सकते हैं आप लोग कितना थिक सा मसाला इसका तैयार हुआ है। तो अब इस पॉइंट पर ना मैं इसको कवर कर दूँगी और कवर करने के बाद मैं इसको तकरीबन पाँच मिनट के लिए जो है वो दम दे लूँगी। उसके बाद आपको चेक करवाते हैं। तो ये देख सकते हैं व्यूवर्स आप लोग पाँच मिनट हो चुके हैं चनों को यहाँ पर दम होते हुए। तो ये देख सकते हैं आप लोग lahori chanay जो हैं वो हमारे यहाँ पर तैयार हैं। तो अब हम इस पॉइंट पर फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। तो ये देख सकते हैं व्यूवर्स आप लोग तैयार हैं हमारे बहुत ही मज़ेदार से lahori chanay recipe. अगर आप लोगों को पसंद आई हो तो इसको ज़रूर बनाकर ट्राई करें। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पर अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आप लोगों तक पहुंच सके। अल्लाह हाफ़िज़।